Hello everyone, Kasa Kay। आज के इस video lecture में मैं आपको एक तो वैसे एलिमेंट जिसका एटॉमिक नंबर 100 से ग्रेटर होगा तो उसका नेमिंग कैसे करेंगे IUPAC के अकॉर्डिंग, और अगर आपको एटॉमिक नंबर गिवन हो तो वह एलिमेंट किस पीरियड, किस ब्लॉक और किस ग्रुप का होगा उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे इस रफ़ी सर के सिंपल ट्रिक से। तो ध्यान से देखिए, पॉइंट नंबर 1 के IUPAC name सिर्फ हम किसका करेंगे जिसका एटॉमिक नंबर 100 से ग्रेटर हो, और उसके लिए फिक्स रूल है, that's very simple. 0 के लिए नील वर्ड यूज करेंगे और सिंबल सबका फर्स्ट लेटर रहेगा, वेरी सिंपल। तो 0 के लिए नील, 1 के लिए यूनिट वर्ड से अन हो गया, सिंबल पहला लेटर you हो जाएगा, राइट। 2 के लिए बाय, 3 के लिए ट्राई, 4 के लिए टेट्रा यूज नहीं कर सकते, रीज़न कि दोनों लेटर सेम हो जाएंगे, इसलिए डिफ्रेंशिएट करने के लिए 4 के लिए क्वाड यूज करेंगे, 5 के लिए पेंट, 6 के लिए hex, that is okay. Again 7 के लिए हेप्ट यूज नहीं करेंगे, यहाँ पे सेप्ट यूज करेंगे। तो वेरी सिंपल, S से 7, S से सेप्ट, ऐसा आप कनेक्ट कर सकते हो, क्यों? ताकि दोनों लेटर सेम ना हो। 8 के लिए ऑक्ट, 9 के लिए अगेन नॉन वर्ड यूज नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी एन यूज हो चुका है, तो एन वर्ड यूज करेंगे। तो ये 0 से लेकर 9 नंबर के सिंबल आपको याद होना चाहिए और उसका ये याद होना चाहिए। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो वेरी सिंपल, आपको इस तरीके से नंबर दे देगा और इसका नाम बताओ। तो वेरी सिंपल, पहले आपको 1 का लिखना है, तो 1 के लिए क्या है अन, राइट। 0 के लिए क्या है तो नील, 8 के लिए क्या था तो ऑक्ट। तो ऐसा लिख देना आपको डिजिट का नेम अन नील ऑक्ट, और लास्ट में क्या लगा देना IUM, तो अन नील ऑक्टियम। जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, रूबिडियम, सब में देखो IUM लगा हुआ है, क्योंकि ये मेटल है जनरली, तो इसलिए ये नाम हो जाएगा उसका। सिमिलरली इसका सिंबल अगर बोलता तो सबका फर्स्ट लेटर, 1 के लिए U था, राइट, 0 के लिए N था, 8 के लिए O था, तो UNO ऐसा हो जाएगा इसका सिंबल, ऐसा सजेस्ट किया गया। जैसे 119 का लिखना हो तो 1 है तो अन, फिर 1 है तो अन, और 9 के लिए एन, राइट, और लास्ट में IUM, तो अन अन इनियम, और इसका सिंबल क्या हो जाएगा UUE। इस टाइप से आप कर सकते हो। वैसे 113 है तो कैसे लिखेंगे, 1 के लिए अन, फिर 1 के लिए अन, 3 के लिए ट्राई। अब ध्यान से देखो ऑलरेडी लास्ट में आई आ रहा है, तो फिर से IUM नहीं, फिर उसके बाद UM सिर्फ, क्योंकि ऑलरेडी आई आ चुका है, तो अन अन ट्रायम, और सिंबल कैसा हो जाएगा UUT। तो इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा इसका रिवर्स भी पूछा जा सकता है, जैसे सिंबल दे दे उसका एटॉमिक नंबर कितना होगा या कौन से पीरियड ब्लॉक ग्रुप में होगा, इस टाइप से पूछा जा सकता है। जैसे UUB मतलब 112, राइट, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा 112। सिमिलरली UNO, U मतलब 1, N मतलब नील, तो 0, O मतलब ऑक्ट, तो 108। UUQ तो 1 1 Q मतलब 4। तो इस टाइप से आपको दे सकता है। तो ये बहुत ईजी है, कई बार पूछे जाते हैं, तो सिंपल हम 4 मार्क्स यहाँ से गेन कर सकते हैं।
ना वो ट्रिक जिससे आप किसी भी एलिमेंट का अगर एटॉमिक नंबर गिवन हो तो उसका पीरियड ब्लॉक ग्रुप क्या होगा, that means PUBG की बात करेंगे हम। वेरी सिंपल, ध्यान से देखो ट्रिक का पॉइंट क्या है कि पीरियड नंबर 1 2 3 4 5 6 7 होते हैं, ये आपको मालूम है। तो रेफरेंस हमने हर पीरियड में नोबल गैस को लिया है। तो फर्स्ट पीरियड में रेफरेंस कौन हो गया, हीलियम, सेकेंड में नियॉन, थर्ड में argon, krypton, xenon, radon and OG, right. Atomic number आपको सबका याद करवा दिया ट्रिक से, क्योंकि पहला एलिमेंट का 2 मालूम है, उसके बाद 8 जोड़ना है तो 10, फिर 8 तो 18, फिर 18 तो 36, फिर 18 तो 54, फिर 32 तो 86, फिर 32 तो 118। तो ये आपको उस ट्रिक से याद हो जाएगा, वेरी ईजी है, राइट, और सबको याद रहता है। तो ये एटॉमिक नंबर हमारे लिए क्या हो गया, रेफरेंस हो गया। अब जो भी नंबर आपको गिवन होगा उसको इससे कंपेयर करना है और ध्यान से देखना है कि उसके लेफ्ट साइड जाना है या राइट साइड। अगर लेफ्ट साइड जाना है उसी पीरियड में जाना है तो पीरियड वही रह जाएगा, राइट साइड जाएंगे तो नेक्स्ट पीरियड में चले जाएंगे, राइट। अभी मैं एग्जाम्पल से समझाता भी हूँ। तो ये हमारे लिए हो गया रेफरेंस नंबर। तो ट्रिक का एक पॉइंट और ये है कि ये वाला ट्रिक आपको ये नंबर में नहीं लगाना, 58 to 71, that means 58 को इंक्लूड करते हुए और 71 को भी इंक्लूड करते हुए, ये दोनों नंबर हो या इनके बीच का कोई भी नंबर हो तो उसका पीरियड फिक्स हो चुका है 6 और ब्लॉक भी फिक्स हो चुका है एफ ब्लॉक, और ये ग्रुप भी फिक्स हो गया 3, क्योंकि you know यहाँ पे होंगे वो स्कैंडियम, यटेरियम, लैंथेनम, ये लैंथेनॉइड सीरीज वाले हैं। तो लैंथेनॉइड सीरीज के सारे के सारे एलिमेंट एफ ब्लॉक के होंगे, इसलिए ब्लॉक फिक्स। ग्रुप नंबर 3 में होगा क्योंकि यहाँ पे 1 2 यहाँ पे 3 होगा, राइट। तो ग्रुप नंबर 3 ये भी फिक्स और पीरियड भी फिक्स है, ये 6 पीरियड में आते हैं तो इसलिए ये फिक्स हो जाएंगे। सिमिलरली कहीं पे अगर एटॉमिक नंबर 90 से 103 वाला आ रहा हो, 90 और 103 दोनों इंक्लूडेड है या इनके बीच के कोई भी नंबर आ रहे हैं, तो फिर उसमें ये वाला आपको कंसेप्ट नहीं लगाना है। सिंपल उसका पीरियड 7 हो जाएगा, ब्लॉक अभी भी एफ रहेगा, ग्रुप 3, क्यों? क्योंकि ये एक्टिनाइड सीरीज वाले हो जाएंगे, तो ब्लॉक एफ ब्लॉक है, राइट, ग्रुप 3 है और पीरियड 7 फिक्स हो जाएगा। उसके बाद रेस्ट ऑफ the जितने भी एटॉमिक नंबर बचे उसमें ये ट्रिक आप लगा सकते हो। लेकिन एक और मैंने पॉइंट दिया कि अगर किसी एलिमेंट का एटॉमिक नंबर 104 से लेकर के 118 तक आ रहा हो, ध्यान दें ये दोनों नंबर अगेन इंक्लूडेड है, तो 104 हो, 105, 6, 7 एंड सो ऑन 118 तक, तो उसका जो पीरियड हो जाएगा वो फिक्स है, that is 7। और ग्रुप आप कैसे पता लगाएंगे, तो वेरी सिंपल, 100 से कितना एक्स्ट्रा नंबर है। जैसे अगर 105 है तो 100 से 5 ज़्यादा है तो वो फिफ्थ ग्रुप का होगा, और फिफ्थ ग्रुप बोले तो फिर ब्लॉक कौन सा हो जाएगा, डी ब्लॉक, क्योंकि we know 1 2 जो है वो एस ब्लॉक है, फिर 3 से लेकर के 12 तक डी ब्लॉक है, और ये फिर आपका 13 से 18 पी ब्लॉक है। तो इसलिए पीरियड उसका फिक्स हो गया, ग्रुप जो होगा वही नंबर हो जाएगा जो नंबर 100 से ज़्यादा है, जितना एक्स्ट्रा है, तो ग्रेटर देन 100 वही नंबर हो जाएंगे, और ब्लॉक उसके फिर अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर देंगे। तो ये है अपना ट्रिक। अब हम इसके एप्लीकेशन की बात यहीं पे करते हैं। जैसे सपोज करो आपको दिया कि एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 68 है, तो उसका पीरियड ब्लॉक ग्रुप बताओ PBG। तो देखो 68, तो 68 एक्चुअली इन दोनों के बीच में हो गया, तो पीरियड इसका फिक्स हो गया 6, राइट। ब्लॉक अभी भी F रहेगा, ग्रुप 3। तो मैं ऐसे कहना चाह रहा हूँ, डायरेक्टली आप बता सकते हो, ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे गए, आप PYQ देख सकते हो। वैसे ही 102, तो 102 is in between these two numbers, तो again period is fix 7, block is F, group is 3। एक एलिमेंट जिसका एटॉमिक नंबर 83 है तो वो कौन से पीरियड ब्लॉक ग्रुप में होगा, तो 83 को आपको कंपेयर करना है ये एटॉमिक नंबर जो रेफरेंस वाले, तो 83 is close to 86, जिसके क्लोज होंगे उसमें चले जाना है, तो 86 के क्लोज है, राइट, और 86 हमारा ज़्यादा हो गया है, 83 तक ही जाना है, तो इसका मतलब ये 18 वाला था, 86 यहाँ पे कहीं पे होगा तो इधर जाना हमें, राइट। तो 86 से पहले कौन 85 आएगा, फिर 84, फिर 83। तो एक बात क्लियर हो गया कि उसी लाइन में चल रहे हैं। तो 86 वाले का पीरियड कौन है, 6, राइट, तो इसलिए पीरियड इसका क्या हो जाएगा 6। और बात करेंगे अगर ब्लॉक की, तो you know 18 से लेकर के 13 तक आपका कौन सा है, पी ब्लॉक, तो ये 18 है और आपका ये 83 लेके आना है, तो 86 फिर 85 फिर 84 फिर 83। तो आप ध्यान से देख सकते हो, तो अभी भी हमारा ब्लॉक क्या रहेगा, पी रहेगा। क्यों? क्योंकि ये 18 ग्रुप, ये 17, ये 16, ये 15, तो ग्रुप भी आपको मिल जाएगा कि ये 15 ग्रुप में। जस्ट आपको देखना है कि कितना पीछे जाना है, तो 15 ग्रुप हो गया, ब्लॉक पी ब्लॉक, क्योंकि 13 तक अभी भी पी ब्लॉक रहता है। तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में एटॉमिक नंबर 37 है, तो पीरियड ब्लॉक ग्रुप बताना है। तो अगेन 37 is close to 36, ध्यान से यहाँ से देखो तो 36 के आगे जाना है, तो you know कि यहाँ पे 18 के बाद कुछ नहीं है, फिर यहाँ पे आना पड़ेगा, राइट। तो 36 के आगे होगा 37, तो आपको पीरियड जो होगा 36 का पीरियड कौन सा है, 4, तो उससे आगे चले जाएंगे तो नेक्स्ट पीरियड में इंटर हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा पीरियड 5। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ख़त्म हो गया, अब नेक्स्ट पीरियड में आ जाएंगे, राइट। तो पीरियड आपका हो जाएगा 5। ब्लॉक की बात करेंगे तो डेफिनेटली अब ये फर्स्ट और सेकंड वाले एस ब्लॉक होते हैं, तो ये एस ब्लॉक होगा। ग्रुप की बात करेंगे तो ये ग्रुप नंबर 1 में आ जाएगा, 38 होता तो ग्रुप नंबर 2 में। तो देखो इस रेफरेंस से कितना ईजी हो जाता है। तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। दूसरा पूछने का तरीका ऐसे है कि आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे देगा फिर उससे, तो ऐसे क्वेश्चन में आपको सिंपल सारे इलेक्ट्रॉन काउंट कर लेना है। आर्गन बोले तो 18 तो ये हो गए, राइट, और 2 ये तो 20 और 10 तो 30 और ये 3, तो इसका मतलब 33। आप इसको इसमें कन्वर्ट कर लो तो 33 हो गया। Again 33 is close to 36, but 36 से कम है तो उसी में हमें पीछे आना है, राइट। तो 36 है तो पीरियड अभी भी इसका क्या रहेगा, 4। ब्लॉक अभी भी ध्यान से देखो तो ये पी ब्लॉक में ही रहेगा, और कैसे तो ध्यान से देखो 36, 35, 34, 33, 36 वाले फिक्स हैं 18, राइट ग्रुप, तो ये 17, ये 16 और ये 15, तो इसका ग्रुप कितना हो जाएगा 15, और ग्रुप 15 है तो कौन सा हो गया पी ब्लॉक। तो ऐसे करना है। सिमिलरली आपको सिंबल दे देगा इस टाइप से या नेम दे सकता है। फिर से पूछा जाए तो यू मतलब हो गया 1, एन मतलब नील, तो राइट 0, ओ मतलब ऑक्टियम तो 8, तो ये 108 atomic no हो गया। तो वेरी सिंपल, इसके केस में आपको डायरेक्ट बताया है पीरियड फिक्स है 7। ब्लॉक ग्रुप कैसे करेंगे तो 108 में एक्स्ट्रा कितना है 100 से 8, तो इसका ग्रुप हो जाएगा 8, और ग्रुप 8 है तो you know 3 से लेकर के 12 तक कौन सा है डी ब्लॉक का, तो ब्लॉक कौन सा हो जाएगा इसका डी ब्लॉक। देखो कितना ईजी हो रहा है, राइट। सिमिलरली इस टाइप से सिंबल दे दे तो आप कैसे करेंगे, तो वेरी सिंपल, आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो हमने आपको एक निमोनिक्स दिया था सबसे लास्ट 7th period वाले का कि अच्छा रफ़ी सर दोबारा सॉन्ग भूलेंगे हंसो मत, वही वाला है, राइट। तो एसी जो था अच्छा वाला ये 89 वाला था, फिर इसमें 14 आपके कौन आ जाएंगे एफ ब्लॉक वाले, तो 103, उसके बाद 104 में अच्छा ये था रफ़ी सर दोबारा सॉन्ग भूलेंगे हंसो मत, ये वाला है मत, राइट। तो ये 104 5 6 7 8 9, तो इसका मतलब इसका atomic no कितना हो गया 109, और अगर 109 हो गया तो फिर से पीरियड फिक्स हो गया 7। ब्लॉक की बात करेंगे, ग्रुप की बात करेंगे तो कैसे 100 से 9 एक्स्ट्रा है, राइट। तो ग्रुप नंबर कितना हो जाएगा इसका 9, और ग्रुप नंबर 9 है तो ब्लॉक कौन सा हो जाएगा डी। तो इस टाइप से कोई भी क्वेश्चन पूछ ले रफ़ी सर के सिंपल ट्रिक्स आप कर लेंगे। नाउ जाते जाते ज्ञान की बात, और that is very important कि जो मेंडलीफ ने कुछ एलिमेंट को पहले प्रिडिक्ट किया था और उसका नाम रखा था उसने इक्का सिलिकॉन, इक्का एल्युमिनियम, इक्का बोरॉन। तो इस पे बेस्ड मैच the column आ सकते हैं या पूछा जा सकता है चार ऑप्शन दे करके कि इक्का सिलिकॉन एक्चुअली में एट प्रेजेंट कौन सा एलिमेंट है। तो इक्का सिलिकॉन जर्मेनियम है, इक्का एल्युमिनियम गैलियम है, इक्का बोरॉन स्कैंडियम है। कैसे याद रखेंगे तो सिंपल रफ़ी सर का ट्रिक ध्यान से देखो, SI से सीता, जी से गीता, तो सीता गीता, AL aluminium जी तो अलग सब्जेक्ट में BSc की है। तो राइमिंग वर्ड क्या है, सीता गीता अलग सब्जेक्ट में BSc की है। That means Sita Gita मतलब इक्का सिलिकॉन को जर्मेनियम बोलेंगे, अलग में दोनों आ रहा है, राइट। AL इक्का एल्युमिनियम को गैलियम जी से, subject is a connecting word, BSc मतलब इक्का बोरॉन को बोलेंगे स्कैंडियम। तो ये राइमिंग वर्ड से याद रख सकते हो, सीता गीता अलग सब्जेक्ट में BSc की है। तो ये हो गया। सेकेंड जो आप जानते हो कि हमारे मॉडर्न periodic table में टोटल पीरियड 7 है और ग्रुप 18 है, राइट। जो हॉरिजॉन्टल रोज होते हैं उसको रोज बोलते हैं, ध्यान देना हॉरिजॉन्टल कॉलम नहीं बोलना, हॉरिजॉन्टल रोज होते हैं और वर्टिकल कॉलम होते हैं। जो ये वर्टिकल लाइन है इसको कॉलम बोलेंगे और इस टाइप से हॉरिजॉन्टल रोज होता है, तो इसको ध्यान रखना है। पॉइंट नंबर 3 कि जैसे मेंडलीफ ने एटॉमिक वेट के अकॉर्डिंग एलिमेंट को अरेंज किया था, बट इन सब में उसका ये पॉइंट गलत हो गया था। तो तो पूछा जा सकता है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है जहाँ पे मेंडलीफ ने उसको अकॉर्डिंगली एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं रखा। तो ये चार पेयर हैं, AR, argon और पोटेशियम में ऐसा उसने नहीं किया था। तो आमिर खान तेरी इच्छा ठंडा पेप्सी कोक नहीं, इस वर्ड से याद रख सकते हो। ये वो पेयर है जहाँ पे मेंडलीफ फेल हो गया, राइट। You know Mendeleev ने एटॉमिक वेट को बेस लिया था, जबकि modern periodic table atomic number को, और ये वैलिड है। तो you know कि physical and chemical properties of any element is a periodic function of atomic number, जबकि मेंडलीफ या उससे पहले वाले जितने भी साइंटिस्ट थे सबने एटॉमिक वेट पे लिया था। एंड एक लास्ट पॉइंट कि जो periodic table में दो तरीके से ग्रुपिंग किया गया है, राइट। एक तो ग्रुप नंबर 1 to 18 आपका और एक रोमन न्यूमरल में, तो दोनों का क्या कनेक्शन है इस पे बेस भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो इसलिए ध्यान देना। ध्यान दो, जो एस ब्लॉक वाले हैं और जो पी ब्लॉक वाले हैं उसको ग्रुप ए में रखा गया है, और जो डी ब्लॉक वाले हैं उसको ग्रुप बी में रखा गया। That means जो हेवियर एलिमेंट है उसको ग्रुप बी में, जो लाइटर एलिमेंट है उसको ग्रुप ए में। Now the question is, जैसे ग्रुप नंबर 1 है आपका तो उसको 1A, right, Roman numeral से 1 से 1 कनेक्ट होता है, 2 से 2 2A, तो एस ब्लॉक वाले ए में है। उसके बाद ये जो ग्रुप नंबर 3 है इसको 3B बोलेंगे क्योंकि ये बी में आता है। 4 वाले को 4th B, 5 वाले को 5th B, 6 वाले को 6th B और 7 वाले को 7th B. यहाँ तक तो ठीक है। 8, 9, 10 इन तीनों को मेंडलीफ ने एक ही इसमें रखा था और उसको 8 बोला जाता है अकॉर्डिंग टू मेंडलीफ। तो ध्यान रखना 8, 9, 10 तीनों ही 8 रोमन न्यूमरल में आता है। फिर ये जो 11th वाला है तो 10 से कितना ज़्यादा हो गया 1, तो इसलिए 11th वाले को 1B, ध्यान दें 1B ये है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 11th group ही 1B है, 12th group आपका 2nd B है। That means 10 से जितना ज़्यादा हो रहा है, जैसे 13 में 10 से 3 ज़्यादा है तो ये थर्ड, बट ए का होगा क्योंकि पी ब्लॉक वाले सारे ए हैं। 14 को 4th ए भी लिख सकता है, 15 को 5th ए, 16 को 6th ए और 17 को 7th ए। तो इसलिए ध्यान देना 7th ए लिखे या 17 दोनों एक ही बात है, और 18 को 0 या इनर्ट गैस भी बोलते हैं, राइट। तो ये अकॉर्डिंग टू मेंडलीफ और मॉडर्न periodic table में क्या कनेक्शन है, इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो I hope ये मेरा प्रयास पसंद आया होगा। अब आप इस पे बेस सारे PYQ कर सकते हो। Thank you.